हेलो दोस्तों, कैसे? उम्मीद करते अच्छे होंगे। मैं नबील अहमद बैठा हुआ था मैं अभी शाम में, तो मैं सोचा फिर इस टॉपिक पे बात करता हूँ जो फ्रिक्वेंटली ये इश्यूज़ है साइट पे, स्पेशली जहाँ पे हाई राइजेज है, तो मैं सोचा चले उस पर बात करता हूँ। रेगुलर वीडियोज़ नहीं डाल पा रहा हूँ टाइम के वजह से। मैं देखा हूँ यूट्यूब पे सब्सक्राइबर बहुत कम हो गए हैं। नहीं, यूट्यूब पे वाले जो हैं अगर आप कंटिन्यू, आप कंसिस्टेंसी नहीं है तो वो क्या होता है, सब्सक्राइबर जो है ना वो फिर वो भेजते नहीं है। एनीवे भी है, अल्हम्दुलिल्लाह, thank you आप लोगों के सपोर्ट के लिए। और इससे हेल्प भी हमको भी मिल रहा है, आप लोगों को भी, जो लोग नए लोग हैं उनके लिए भी है।
बात करते
स्टॉप the drop, तो stop the drop it means मतलब any kinds of the materials या टूल्स या कोई भी आइटम या थिंग्स जो गिर जाता है work at height से, जो Height से नीचे जो ड्रॉप करता है, जो एक बहुत बड़ा लीडिंग कॉज है कंस्ट्रक्शंस में, जहाँ पे इंजरी और एक्सीडेंट होता है। उस रेट मान लिया अगर आप नहीं उसको अगर रोकते हैं तो वो सीरियस एक्सीडेंट भी हो सकता है। एज़ पर the statistics अगर वर्ल्ड वाइड भी ले तो ये ज़्यादा कंस्ट्रक्शन साइट पे ये कारण बनता है फैटल एक्सीडेंट का भी। इस चीज़ के लिए कुछ कॉजेज़ हैं। अगर cause of the drop of materials and tools का आप ये कारण कह सकते हैं। सबसे पहला जो कारण हम लोगों को देखना चाहिए, जो पुअर हाउस कीपिंग। अगर हाउस कीपिंग आपका, अगर आप स्केफोल्डिंग पे काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है वहाँ पे मटेरियल आपका अगर हाउस कीपिंग नहीं करते हैं तो वो भी एक कारण बन सकता है। उसी तरीके से आप अनसेफ स्टैकिंग कोई चीज़ करते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपका लैक ऑफ इंस्पेक्शन कह सकते हैं कि साइट पे आप कंटिन्यू इंस्पेक्शन नहीं किया जा रहा, या सेफ्टी या कोई भी कंसर्न पर्सन के थ्रू, या डेबरेज या इस तरह का जो रबिश या ट्रैश या जो भी डेबरेज निकलता है, वेस्ट मटेरियल, उसको सही तरीके से सिक्योर नहीं किया जा रहा है। मटेरियल्स या जो टूल्स है वो प्रॉपर सिक्योर नहीं है साइट पे, ये कारण हो सकता है, ठीक है। प्रॉपर एज प्रोटेक्शन नहीं है, ये भी कारण हो सकता है। हैंडलिंग भी हो सकता है, work at height पे आप मैनुअल हैंडलिंग कर रहे हैं, और उस पीयर प्रेशर भी हो सकता है कि वो इस तरह से कर रहा है तो मैं भी करूं। इसी तरीके से आपका लेआउट सही नहीं हो सकता है, उसी तरीके से आपका डिज़ाइन फॉल्ट भी हो सकता है, या लैक ऑफ स्पेस हो सकता है। तो ये सब कारण हो सकते हैं। These are the following cause of dropping object. अब ये जब ड्रॉप होता है तो हो सकता है कि आपके सर पे भी गिरे, किसी मटेरियल्स पे गिर सकता है, है ना। और ज़्यादातर जब भी कोई ड्रॉपिंग होता है कोई भी ऑब्जेक्ट फ्रॉम Height से, तो ये नियर मिस में भी ज़्यादातर देखा जाता है। लोग बोलते हैं अरे होता रहता है, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं कि हाई रिस्क कौन सा होता है, स्पेशली आप लोग एज ए सेफ्टी है साइट पे जाते हैं तो जाहिर सी बात है इस चीज़ को बहुत ज़रूरी है।
असाइन करें one person for rounding and monitoring के लिए। तो अभी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हाई रिस्क कौन कौन से जगह है जहाँ पे हो सकता है, जहाँ पे स्टैकिंग करते हैं जहाँ पे मटेरियल्स, वो हाई रिस्क हो सकता है। आप अगर MEWP man equipment working platform पे अगर काम कर रहे हैं, वहाँ पे चांसेस ज़्यादा हाई रिस्क होता है। क्रेन से लिफ्टिंग किया जा रहा है, वहाँ पे ड्रॉपिंग का चांसेस होता है। स्कैफोल्डिंग पे भी अगर आप काम करते हैं तो वहाँ भी ध्यान दें। उसी तरीके से आप स्पेशली जब पावर टूल्स या स्मॉल टूल्स, हैंड टूल्स हैं, ये भी आपका वहाँ पे भी आपका हाई रिस्क हो सकता है क्योंकि हैंडलिंग करते हैं। तो अगर कोई सस्पेंडेड कहीं पे कोई आइटम्स है, वहाँ पे एक्सेस है, वहाँ पर भी, या पाइप पे और या PVC pipe हो या GI, जो भी पाइप यहाँ पे स्टैक किया जाता है वहाँ पे ड्रॉपिंग का ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। तो उन सब जगहों पे ख़ासकर जाके मॉनिटरिंग करें, इंस्पेक्शन करें, ठीक है, और आइडेंटिफाई करें कि कौन कौन सा हाई रिस्क एरिया है और उसके हिसाब से वहाँ पे कंट्रोलिंग मेज़र लगाएं। और बेसिकली अगर कंट्रोलिंग मेज़र की हम बात करेंगे तो ज़्यादा वीडियो बड़ा हो जाता है या, और मैं सोचता हूँ शॉर्ट में बात करूँ, मगर फिर भी एनीवे, तो अगर आप चाहते हैं कि कैसे कम हो तो सबसे पहले कुछ मैनेजमेंट को भी लेना है एक्शन उसमें, जैसे कि सेफ सिस्टम वर्क इम्प्लीमेंट करें वहाँ पे, जैसे कि आप जो भी हो, जैसे टूल बॉक्स स्टॉक देते हैं या फिर कोई भी आपका वर्क परमिट सिस्टम है, स्टार्ट कार्ड सिस्टम है, कुछ जो भी सिस्टम है। उसी तरीके से मैनेजमेंट उसको मॉनिटरिंग करने के लिए असाइन भी करें किसी बंदे को, जैसे इवन सेफ्टी ऑफिसर भी उस साइट पे आपको स्पेशली इसके लिए रखें। उसी तरीके से कुछ इम्प्लीमेंट भी करें कुछ सिस्टम, जैसे कि बिना toeboard के कहीं भी इसके फोल्डिंग पे अलाउ ना करें, स्ट्रिक्टली बता दें कि हाउस कीपिंग होगा, कोई भी मटेरियल उस पर ज़्यादा स्टोर ना करें, जो भी मटेरियल अगर ले जाते हैं तो प्रॉपर सिक्योर होनी चाहिए। इस तरह का इम्प्लीमेंटेशन करें। अगर फाइनली नहीं होता है तो आप PPs के लिए रिकमेंड करें कि PPs finally जब लास्ट ऑप्शन हो तो PPs भी यूज़ करें कि जो लोग भी बंदा वहाँ हर टाइम में करें, क्योंकि कभी भी आपका कोई भी टूल्स या कोई भी डेब्रिस, कोई भी थिंग्स ड्रॉप हो सकता है और आप इंजोर हो सकते हैं। तो अगर आपके पास हेलमेट है, अगर सारे बंदे पहन रहे हैं तो हो सकता है इन केस अगर गिरता भी है तो उसका जो इम्पैक्ट है वो कम हो सकता है। तो ये सब बेसिक चीज़ है कि अगर ऑन रेगुलर बेसिस पे मॉनिटरिंग किया जा रहा है मैनेजमेंट के थ्रू, या hazard identification system, risk assessment system, अगर ये सब भी अगर वहाँ पे अगर मैनेजमेंट इम्प्लीमेंट की हुई है, एरिया है 360 कह दें, एक्सक्लूजन जोन कह दें, सराउंडिंग में कोई भी बंदे को वहाँ पे साइनेजेज लगा दें, इस तरह का फ़ोटो वोटोज़ बना के वहाँ पे लगा दें, जिससे कि जो भी वहाँ पे गुज़र रहा है, जो भी वर्क फोर्स, तो उन्हें इन्फॉर्मेशन वो वहाँ पे आइडेंटिफाई कर लें कि उस एरिया में ना जाएं। इम्प्लीमेंट करते हैं साइट पे। और जब भी आप टूल बॉक्स टॉक करें तो ये ज़रूर डिस्कस करें उससे टूल बॉक्स टॉक्स में। स्टार्ट कार्ड में कोई हज़ार रिस्क है अगर जिस भी एक्टिविटीज़ में, तो आप वर्क परमिट में भी मेंशन करें। एनफ अगर आप इतना करते हैं तो श्योरली अगर आपका जो नियर मिसेज है, जो फॉलिंग ऑफ ऑब्जेक्ट है या ड्रॉप ऑब्जेक्ट है, तो you can stop the drop object. आप वहाँ पे ये हैजर्ड्स को एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है, एलिमिनेट कर सकते हैं, मिनिमाइज़ कर सकते हैं। फाइनली मैं जस्ट बोलना चाहूँगा, हाउस कीपिंग बहुत ही ज़रूरी है, इवन आप वर्किंग प्लेटफॉर्म पे हो या ऑन ग्राउंड पे हो, ठीक है। और सिक्योर रखें, कोई भी टूल्स है हमेशा सिक्योर रखें। जैसे टावर लाइन पे बहुत से लोग काम करते हैं जो रोप यूज़ करते हैं, उसको टाई करने के लिए टूल्स को यूज़ करते हैं, टूल बैग यूज़ करते हैं, टूल्स कहीं भी आप यहाँ वहाँ नहीं इस तरह से, तो इंशाअल्लाह बेहतर रहेगा, को हम लोग प्रिवेंट कर सकते हैं।
एक्सीडेंट।
चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.